ये भारत के शौर्य के बारे में क्या चर्चा करेंगे? जो सर्जिकल स्ट्राइक पर प्रश्न खड़े करते हो, जो प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा उरी में तुमने घटना घटी है उसका जवाब दिया जाएगा और सर्जिकल स्ट्राइक होती है। पुलवामा में घटना घटती है, कौन सा ऐसा भारत का प्रधानमंत्री पैदा हुआ जिसने कहा हो तुमने बहुत बड़ी गलती कर दी है, तुमको इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। ये कहा तो नरेंद्र मोदी जी ने कहा और उसके बाद बालाकोट का एयर स्ट्राइक हो गया और एयर स्ट्राइक होने के बाद पाकिस्तान चू तक नहीं कर सका, ये भी नहीं बोल सका कि मार पड़ी है, ये भी नहीं बोल सका, पड़ सका कि मार पड़ी है। और ये कांग्रेसी भाई ये पूछते हैं कि इसका प्रमाण क्या है? बताइए, ऐसे लोगों को कोई देशभक्ति दिखती है आपको? कहीं दिखती है आपको उनकी देशभक्ति? ये आपसे प्रमाण मांग रहे हैं। आप देखो इनका हाल, बोफोर्स में दलाली तुम खाओ, सबमरीन में दलाली तुम खाओ, अगस्ता वेस्टलैंड में दलाली तुम खाओ। और सबसे बड़ी बात यह है, भारत देश जानना चाहता है कि ये राजीव गांधी फाउंडेशन, ये राजीव गांधी फाउंडेशन जो एक ट्रस्ट है, एक संस्था है, वह कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के साथ किस तरीके से, किस मुंह से समझौता करता है। और देश जानना चाहता है कि राजीव गांधी फाउंडेशन के साथ श्रीमती सोनिया गांधी का क्या संबंध है, राहुल गांधी का क्या संबंध है, सो प्रियंका गांधी का क्या संबंध है। तुम देशभक्ति समझा रहे हो, तुम राजनीति की बात कर रहे हो। आज कारगिल विजय दिवस के अवसर पर जहां इन लोगों को आत्मचिंतन करना चाहिए, सोचना चाहिए कि आप प्रधानमंत्री मोदी जी का विरोध करते करते देश का विरोध करने लगे हो, देश की रक्षा के साथ खिलवाड़ करने लगे हो और दुनिया को जवाब नहीं देते हो कि तुम्हारा चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के साथ कौन सा संबंध है, कितने पैसे तुमने लिए हैं चीन की कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना से, कौन सा फंड लिया है, कौन सा, कौन सा कार्य चला रहे हो उनके साथ। ऐसे लोग जब देशभक्ति की बात करते हैं तो शायद हमारे वीर जवानों के, के ऊपर एक तरीके से वो उनके, उनके जो घाव होंगे उनको वो ताजा करने का प्रयास करते हैं। मैं मित्रों एक ही बात कहना चाहूंगा, भारत की सरकार और हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी देश की रक्षा के लिए हम सब लोग समर्पित हैं और देश का 140 करोड़ देशवासी आपके साथ खड़ा है। और आज जब हम कारगिल विजय दिवस को याद कर रहे हैं तो इसके साथ-साथ दुनिया को संदेश प्रधानमंत्री मोदी जी का है, ना आंख झुका के बात करेंगे, ना आंख उठा के बात करेंगे, आंखों में आंखें डाल के बात करेंगे और उस तरीके से हम विकास करेंगे।